हाय दोस्तों, मैं मंगला प्रसाद निषाद आपका हमारे YouTube channel M P N online study पर स्वागत है। तो साथियों, आज हम बात करेंगे fitter theory first year model paper, जो हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जी हाँ, जितने क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं सिर्फ वही महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं और ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिकल में भी पूछे जाते हैं। अगर आप कंपनी में कहीं जॉब करने के लिए जाते हैं वहाँ भी ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन है, सूखी बैटरी का धनात्मक ध्रुव डॉट है बना होता है। जी हाँ, जो सूखी बैटरी होती है उसका धनात्मक ध्रुव जो है वह किस पदार्थ का बना होता है। यह क्वेश्चन 2017 में आपके पूछा भी गया है। तो ऑप्शन ए है कार्बन की, बी है तांबा का, सी है जिंक का और ऑप्शन डी है मरकरी का। तो सूखी बैटरी का जो धनात्मक ध्रुव होता है दोस्तों वह कार्बन का बना होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मैलेट को, जी हाँ मैलेट को उसके बाद डॉट डॉट है से बनाया जाता है। जी हाँ, मैलेट हैमर जो होता है वह किसका बनाया जाता है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह आपके प्रैक्टिकल में भी पूछा जाता है। ऑप्शन ए है लेड का, बी है ब्रास का, सी है हार्ड लकड़ी का और डी है कास्ट आयरन का। तो जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह होगा आपका मैलेट जो है हार्ड लकड़ी का बनाया जाता है। सी जो है आपका राइट आंसर होगा। चलते हैं तीसरे क्वेश्चन पे बात करते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, सीट मेटल का वह गुण जिससे सीट एक ही दिशा में रोल की जा सके कहलाती है। जी हाँ, सीट का वह गुण आपको बतानी है कि जिससे सीट जो है एक ही दिशा में रोल की जा सके। ऑप्शन ए है फोल्डिंग, बी है बाइंडिंग, सी है कलिंग और ऑप्शन डी है डायरेक्शनलिटी। तो आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन डी, डायरेक्शनलिटी के गुण के कारण जो है सीट एक ही दिशा में रोल कर सकती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। टोटल 1000 क्वेश्चन के बारे में हम आपसे बात करेंगे। अगर आप इसको तैयार कर लेंगे तो साथियों आप कहीं भी कभी भी भविष्य में फेल नहीं होंगे। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, छत निर्माण के कार्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ज्वाइंट उपयुक्त होता है? ऑप्शन ए है लैप ज्वाइंट, बी है बट ज्वाइंट, सी है हिंज ज्वाइंट और ऑप्शन डी है डबल ग्रुप्ड सीम ज्वाइंट। तो छत के निर्माण कार्य में दोस्तों जो ज्वाइंट प्रयोग होता है वह आपका होता है डबल ग्रुप्ड सीम ज्वाइंट। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, जी आई सीट पर निम्न की कोटिंग चढ़ी होती है। जी हाँ, जो जी आई सीट होती है उस पर हम किस पदार्थ की कोटिंग चढ़ाते हैं? ऑप्शन ए है तांबे की, बी है जिंक की, सी है टिन की और ऑप्शन डी है सीसा की। तो राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन बी, हम उस पर जो है जिंक की कोटिंग चढ़ाते हैं। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे बात करते हैं। इस वीडियो में टोटल महत्वपूर्ण पंद्रह क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, फ्लक्स के रूप में प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, फ्लक्स के रूप में हम क्या प्रयोग करते हैं? ऑप्शन ए है कॉपर, बी है जिंक ऑक्साइड, सी है जिंक सल्फेट और ऑप्शन डी है डी है जिंक क्लोराइड।
तो फ्लक्स के रूप में हम साथियों जो है जिंक ऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, ताम्र सोल्डरिंग आयरन के लिए उपयोग किया जाता है क्योंकि यह ताम्र जो है सोल्डरिंग आयरन के लिए प्रयोग किया जाता है किस कारण? ऑप्शन ए है इसके गलनांक उच्च होते हैं, बी है इसके प्रतिरोध की क्षमता जो है ज़्यादा होती है, सी है यह क्षय को रोकता है और ऑप्शन डी है यह ताप का अच्छा सुचालक होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ताम्र जो है सोल्डरिंग आयरन में इसलिए प्रयोग किया जाता है कि यह ताप का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर आर्क वेल्डिंग में एसी को डीसी सप्लाई में कौन सी मशीन बदलती है? जी हाँ, जो आर्क वेल्डिंग होती है उसमें एसी से डीसी सप्लाई में कौन सी मशीन जो है बदलने का काम करती है? ऑप्शन ए है ट्रांसफार्मर, बी है रेक्टिफायर, सी है ब्लो पाइप और ऑप्शन डी है डीजल सेट। तो राइट आंसर होगा आपका बी, रेक्टिफायर जो है एसी को डीसी में बदलने का काम करती है। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, ऑक्सीजन सिलेंडर के रेगुलेटर पर कौन सी चूड़ियाँ कटी होती है? जी हाँ, जो ऑक्सीजन सिलेंडर होता है उसके रेगुलेटर पर कौन सी चूड़ी कटी होती है? ऑप्शन ए है डबल स्टार्ट, ऑप्शन बी है राइट हैंड, सी है लेफ्ट हैंड, डी है एक में। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ऑक्सीजन सिलेंडर के रेगुलेटर पर जो है राइट हैंड थ्रेड कटी होती है। तो क्वेश्चन नंबर दस पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, ऑक्सीजन सिलेंडर के वाल्व की चूड़ियाँ किस हाथ की कटी होती है? जी हाँ, तो ऑप्शन ए है दाएं हाथ, बी है बाएं हाथ, सी है ए व बी दोनों, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑक्सीजन सिलेंडर के वाल्व पर जो चूड़ी कटी होती है वह राइट हैंड चूड़ी कटी होती है। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड को किस रूप में लाया जाता है? जी हाँ, आर्क वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड को हम किस रूप में लाते हैं? ऑप्शन ए है बेस मेटल, बी है फ्लक्स, सी है फिलर मेटल और ऑप्शन डी है इलेक्ट्रोड। तो इलेक्ट्रॉड को हम फिलर मेटल के रूप में प्रयोग करते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, कटिंग करते समय यदि ब्लो पाइप को बार बार आगे पीछे मूव किया जाए तो कर्व जो है कैसा बनेगा? ऑप्शन ए है बड़ा बनेगा, बी है सही साइज का होगा, सी है छोटा होगा, ऑप्शन डी है कोई प्रभाव नहीं होगा। तो राइट आंसर जो है दोस्तों वह आपका होगा ऑप्शन ए, कर्व जो है बहुत ही बड़ा बनेगा। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, गैस कटिंग में यदि बहुत कम ऑक्सीजन सप्लाई की जाती है तो क्या होगा? अगर गैस कटिंग करते हैं और सप्लाई बहुत कम देते हैं ऑक्सीजन की तो क्या होगा? ऑप्शन ए धातु ठंडी हो जाएगी, बी है कर्व जो है सकरा बनेगा, सी है कर्व चौड़ा बनेगा और ऑप्शन डी है धातु पूर्णतया नहीं कटेगी। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, धातु जो है पूर्ण रूप से नहीं कटेगी अगर हम ऑक्सीजन की सप्लाई को कम कर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह पे बात करते हैं।
निम्नलिखित शीतलकों में से किसका प्रयोग एल्युमिनियम वर्कपीस की रीमिंग करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है मिट्टी का तेल, बी है पानी, सी है प्रेशर हवा और डी है लार्ड ऑयल। तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वह होगा, हम शीतलकों में से एल्युमिनियम वर्कपीस की रीमिंग करते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा उस समय आपका सी, हवा का प्रेशर का। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बी आई एस से क्या अभिप्राय है? जी हाँ, आपको बी आई एस का फुल फॉर्म बताना है। ऑप्शन ए है bureau of standard institution, option B है board of international system, option C है बोर्ड ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड और ऑप्शन सी है bureau of bureau of Indian standard. तो बी आई एस का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा option D, bureau of Indian standard. तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो हमसे पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।